हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Neelam ki recipes में। और आज Neelam ki recipes में आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ भिंडी की सब्जी, जिसे आप बिना गैस जलाए बना सकती हैं। तो टाइटल आपने पढ़ा होगा और आप सोच रहे होंगे कि बिना गैस जलाए हम इस रेसिपी को कैसे बना सकते हैं या भिंडी को हम कैसे खा सकते हैं। तो जी, बिना गैस जलाए नहीं बनाना है, गैस जलाना है, लेकिन गैस को आपको पूरे मसाले डालने के बाद, भिंडी की सब्जी को पूरा तैयार करने के बाद तब आपको गैस पे इसे बैठाना है। तो कैसे बनाना है ये वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगी, इसलिए स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देखते रहिएगा, क्योंकि भिंडी की सब्जी तो आपने बहुत सारी खाई होगी, लेकिन ये भिंडी की सब्जी है बहुत ही ज़्यादा खास। इस भिंडी को सब्जी बनाने के लिए आप भिंडी को क्लीन कर लीजिए, भिंडी को अच्छी तरह कट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने दो तरह के भिंडी को कट किए हैं, एक तो मैंने इस तरह के कट किए हैं और दूसरे को मैंने दो भाग में बांटा है। दो भाग में मैंने इसलिए बांटा है कि जो भिंडी थोड़ी सी चौड़ी होती है, थोड़ी सी बड़ी होती है, तो उनको मैंने दो पार्ट में कर दिया है। जो भिंडी पतली पतली थी उनको मैंने ऐसे ही रखा है। आप अपने पसंद अनुसार भिंडी को कट कर सकती हैं, क्योंकि इस सब्जी को बनाने के लिए भिंडी का कोई विशेष कटिंग ज़रूरी नहीं है। जो आप उससे पसंद हो, बड़े छोटे और आप बहुत छोटे, आप वैसा कट कर सकती हैं। तो ये देखिए, यहाँ मैंने भिंडी को काट के तैयार कर लिया है। अब आपको मैं नेक्स्ट दिखाती हूँ कि अब इसमें आगे आपको क्या करना है। तो यहाँ पे जो भी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा। यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के प्याज, क्योंकि इसमें प्याज की जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए। अब वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही स्पेशल भिंडी है, क्योंकि ये रेसिपी बहुत टेस्टी है। जब इसे आप बनाएंगे तो बिल्कुल चिकन सा आपको खुशबू आएगा एकदम से। और उसके बाद इसमें मैंने ये चॉपर बोर्ड में डाल दिया मैंने इसे, और इसमें थोड़े से मैंने अदरक डाले हैं और आठ से दस लहसुन की कलियां, और इन्हें बहुत ही महीन इस तरह बारीक आपको कर लेना है। अब मिक्सी में आपको पेस्ट नहीं बनाना है, इस बात का आपको ध्यान रखिएगा। आप रफली चॉप कर सकती हैं, ऐसे हो सकता है। तो अब आपको क्या करना है कि जो भिंडी को मैंने काट के रखा है, इन सभी को एक कढ़ाई या पैन में हम शिफ्ट कर लेंगे। बर्तन थोड़ी बड़ी होनी चाहिए, ध्यान रखना है। तो दोनों जो मैंने भिंडी काटे हैं दोनों को एक साथ ही शिफ्ट करना है और इन्हें अच्छी तरह से फैला लेना है। अब उसके बाद क्या करना है कि इसमें अब हम डालेंगे जो मैंने चॉप किया हुआ अनियन, गार्लिक और यहाँ पे मैंने रखा है जिंजर, इन सभी को इसमें अच्छी तरह से डाल लेंगे। आप देख सकते हैं इसकी क्वांटिटी यहाँ पे ज़्यादा है। ये इतनी टेस्टी लगेगी कि अगर आप भिंडी नहीं खाते होंगे तो इस रेसिपी के तो आप दीवाने होने वाले हैं। तो इसमें देखिए मैंने सारे जितने भी अनियन मैंने कट किए थे सारे मैंने इस पर डाल लिए। अब थोड़े से स्पाइसेस ऐड करेंगे, जिसमें सबसे पहले मैंने डाला है वन टीस्पून टर्मरिक पाउडर। उसके बाद इसमें वन टीस्पून मैंने चिली पाउडर डाला है। वैसे आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा पाउडर को कर सकती हैं। फिर यहाँ पे जो ये मसाले मैं डाल रही हूँ इसमें काली मिर्च, धनिया और उसके बाद इसमें मैंने डाला है जीरा पाउडर, और इसके दो स्पून मैंने डाले हैं इसमें। फिर यहाँ पे देखिए एक सीक्रेट मसाला मैं डाल रही हूँ, पाव भाजी मसाला।
अगर आपके पास पाव भाजी मसाला नहीं है तो आप यहाँ पे गरम मसाला भी यूज कर सकती हैं, सब्जी मसाला भी यूज कर सकती हैं। फिर मैंने आधा टमाटर डाला है, इसमें स्वादानुसार हम नमक डालेंगे और उसके बाद जो लास्ट में हम डालेंगे वो है मस्टर्ड ऑयल, यानी कि सरसों का तेल। सरसों का तेल यहाँ पे आपको गर्म करके मैंने नहीं डाला है, नॉर्मल कच्चा सरसों का तेल ही मैंने डाला है। अब आपको इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करके और मिला लेना है। इसमें और कुछ आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। ये रेसिपी और ये सब्जी का अगर बिल्कुल अलग फ्लेवर आपको नहीं आया तो आप मुझे कमेंट नहीं कीजिएगा, लेकिन अगर आपको इसका स्वाद थोड़ा सा अलग लगा, इसकी खुशबू थोड़ी सी भी अच्छी आई, तो आप पूरा घर के लोग आपसे पूछेंगे कि आप क्या बना रहे हो। अब यहाँ पे ये आपकी सब्जी तो आधी तो तैयार हो गई है। अब इसे हमें थोड़ा सा गैस पे पका लेना है। तो यहाँ पे देखिए गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में वन मिनट के लिए आपको सिर्फ इसे हाई रखना है। जब ये पैन थोड़ा सा गर्म हो जाए तब आपको क्या करना है, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर लेना है और लो फ्लेम पे अब इस सब्जी को आपको 10 से 15 मिनट पकाना है। तो यहाँ देखिए 10 से 15 मिनट हो गए हैं। बीच में मैंने एक बार चलाया था इसे, और इसे आपको बहुत बार चलाने की ज़रूरत नहीं है, एक से दो बार चलाइए और ये सब्जी आपकी बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगी। देखिए बिल्कुल इस तरह आप देख सकती हैं कितने अच्छे से मसाले भून गए हैं, कितना अच्छा सब्जी का कलर आया है, भिंडी भी अच्छी तरह से पक गई है और ये आपकी सब्जी बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। मतलब इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि सभी बस इसको खाने का वेट कर रहे हैं। तो ये रेसिपी बनके बिल्कुल तैयार है। अब इसे आप रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, चपाती के साथ खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो आई होप आज की वीडियो आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल Neelam Ki Recipes को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए इसी तरह और अमेजिंग नई रेसिपी लेके आपसे हम फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।